खगडिये जिला के बेलदोर प्रखंड शेत्र के करीब 10 लाख की आबादी पर एकलोता प्रात्मिक स्वास्ते केंद्र बेलदोर प्रात्मिक स्वास्ते केंद्र में थोड़ी सी बारिश में पानी लगा रहता है प्रार्टिंग स्वास्ते केंदर में दूरदराज से आए ग्रामीन अपना इलाज करवाने अपना पूर्जा कटाने के लिए ओपिडी जाते हैं तो मरीजों को पानी में रहते हुए पूर्जा कटाने में विवश हो जाते हैं कई ग्रामिनों ने बताया के हम लोग दूरधाराज छेत्रों से आए हैं, बारिश की वज़ा से स्वास्ते केंडर में पानी लगने से बद्बू आने लगी हैं जिस कारण करण की तरह की बीमारियां फैलने का खत्रा बना रहता हैं स्वास्ते केंदर में साथ सफाई नहीं होने के कारण ऐसे दुरगंद आती रहती है इस संभन में बेलदोर प्राट्मिक स्वास्ते केंदर के बी एच एम नितेश अभिजात से पूछा गया कि स्वास्ते केंदर में पानी लगा हुआ है आप वीडियो में देख सकते हैं कि जिले से स्वास्ते केंद्र लोग आते हैं तो उनको कितनी परिशान्यों का सामना करना पड़ रहा है पदारिकारी के जाने के बाद साफ सफाई का नामों निशान नहीं रहता लेकिन जब वो आते हैं तो स्वास्ते केंद्र को दुलहन की तरह सजा दिया जाता है उसने के लिए नहीं चाहती हैं हम लोग पुर्जा कटाते हैं कितना कश्ट से कटाते हैं श्रीप सरकार कौं करा रहा है पुछ पाना जब अपका नाम किस था जब लगड़ा कि जैसे कि पौनी निकासी होता तो में तुछ होता है यह पानी जब जाएगा तो कि आई को अधिक दिमारी उतकर हो सकता है इसमें कितनों बहुत सरा हो जाएगा या मत्छर मक्षे सब नहीं मत्छर के वज़त से हो श्रता है आप किन से नी तासी की हम सर्क लिए परवारी के जिम्यदार है जो उनका जीम्यदारी बंता है पर्वारी शर को कि हैंगे है आप उतना मेरा नाम कि प्रहन हर कि हम बहुत है अब लग गर्वती जोंस के लिए मेल पच्छी कटवाने आए ते अब आपन्यों आपन्यों एड़ से अपन्यों आपन्यों आपन्यों एक आपन्यों से एक इस्था करते हैं